हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपके सामने Gourav Miglani. हम पढ़ रहे हैं ट्वेल्थ क्लास की बिजनेस स्टडीज। हमारा चैप्टर कंटिन्यू चल रहा है सेल्स प्रमोशन का। सेल्स प्रमोशन की पीछे वाली तीन चार वीडियोस के अंदर हमने सेल्स प्रमोशन का meaning, feature, different types, role and importance कह लीजिए, सेल्स प्रमोशन की कौन कौन सी एक्टिविटीज हैं, प्लस Publicity का टॉपिक क्या है, एडवर्टाइजिंग और Publicity में क्या डिफरेंस है, पीछे वाली चार वीडियोस में हमने कवर कर लिए हैं ये टॉपिक। तो पीछे वाली चार वीडियोस के लिंक मैंने आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए हैं। अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Public relations का टॉपिक। तो Public relations का हमारा ये वीडियो नंबर वन है। सिंपल सी बात, कोई भी कंपनी चाहती है लंबे समय तक काम करना, प्रॉफिट कमाना, ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब हमारा लोगों के साथ रिलेशन अच्छा हो, चाहे वो इंप्लॉइज हैं, चाहे वो government है, चाहे वो मीडिया है, चाहे हमारे शेयर होल्डर हैं। अगर हमारा इन सब लोगों के साथ रिलेशन अच्छा है तो हम लंबे समय तक काम कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमको business चलाना है तो हमें इन सब लोगों को हमारे फेवर में लेके चलना होगा कि इनका एटीट्यूड हमारे लिए पॉजिटिव रहे। तो इनका एटीट्यूड पॉजिटिव रहे तो ये डिपेंड करता है हमारे Public relations पर। तो यही टॉपिक हमको स्टडी करना है। बिल्कुल सिंपल टॉपिक है, पर हमको बिजनेस स्टडीज के बिहाफ पर, आपके मार्केटिंग के बिहाफ पर इसको अच्छे से स्टडी करना है। तो Public relation का क्या मीनिंग है, सिंपल सी बात है, it refers to the relations of an organisation with the public. ये एक पब्लिक के साथ हमारे रिलेशंस को बताता है। पब्लिक के साथ अगर हमारे रिलेशनशिप अच्छे हैं तो हमको क्या फायदा होने वाला है, हमारा कौन सा ऑब्जेक्टिव है जो पूरा होगा, हमारी इमेज अच्छी बनेगी, हमारी कंपनी की जो इमेज है वो सिक्योर हो जाएगी, हमारी गुडविल बढ़ जाएगी। अगर हमारी गुडविल अच्छी रहती है लोगों की नजर में तो डेफिनेटली हमारा प्रोडक्ट सेल होता रहेगा, हमें प्रॉफिट होते रहेंगे और हम लंबे समय तक सरवाइव कर सकते हैं। Public relation की वजह से लोग हमारे फेवर में रहते हैं, हमारा एनवायरनमेंट पॉजिटिव रहता है और हम काम करते रहते हैं। ये बात हमने पहले भी सुनी है, सीखी है। अब हम देखते हैं कि ऐसे कौन-कौन से लोग हैं जिनके साथ हमें Public relations रखने होते हैं। कस्टमर्स, क्योंकि हम इनको प्रोडक्ट सेल करते हैं। suppliers, हम इनसे परचेज करते हैं। मिडलमैन में wholesaler, retailer, agent, sales person, वो सारे लोग जो कस्टमर्स के कांटेक्ट में रहते हैं। एम्प्लॉइज, हमारी कंपनी की सबसे बड़ी पावर, हमारे लिए काम करते हैं, प्रोडक्शन करते हैं, ऑफिस में काम करते हैं। शेयर होल्डर्स, जिन्होंने कंपनी में पैसा लगाया है, ये कंपनी के मालिक।
बैंकर्स जिनसे हमें लोन लेना होता है, बहुत सारी कम्युनिटीज और होती हैं, government है, मीडिया, मीडिया का हमें खास तौर पर ध्यान रखना होता है। तो ये सारे वो पार्टीज हैं जिनके साथ हमारा Public relation अच्छा होना चाहिए, क्योंकि अगर ये सारे लोग हमारे फेवर में हैं तो कहीं ना कहीं हमारा काम चलता रहेगा। इनमें से किसी के साथ भी अगर हमारी गड़बड़ रहती है तो हम सरवाइव नहीं कर सकते, business हमारा नहीं चल सकता। फॉर एग्जाम्पल कस्टमर्स की बात करते हैं, कस्टमर्स के सामने हमारी इमेज अच्छी नहीं है तो क्या करोगे प्रोडक्ट बनाकर, क्या करोगे सप्लाई लेकर, क्या करोगे लोन लेकर? प्रोडक्ट बेचने का फायदा ही क्या है जब आपके कस्टमर्स के साथ लिंक अच्छे नहीं है तो। suppliers के साथ बिगड़ गई, सप्लाई कहां से आएगी, प्रोडक्शन कैसे कर पाओगे, तो गड़बड़। मीडिया के साथ बिगड़ गई तो मीडिया आपके अगेंस्ट कुछ भी नेगेटिव पब्लिश कर देगी तो आप नहीं टिक पाओगे। अल्टीमेटली मैं क्या कहना चाहता हूं, इन सारे लोगों के साथ हमारा Public relation अच्छा होना चाहिए, हमारी पब्लिक इमेज अच्छी बनेगी, ये लोग हमारे पॉजिटिव या हमारे फेवर में काम करेंगे, हमारा एनवायरनमेंट अच्छा बना रहेगा, हम लॉन्ग टर्म में काम कर सकते हैं, प्रोडक्ट सर्विस बहुत लंबे समय तक सेल कर सकते हैं। तो अल्टीमेटली हमारा Public relation डिपेंड करेगा इन सब के ऊपर। हमारा Public relation के साथ अच्छा है तो हम काफी लंबे समय तक चलेंगे। मार्केटिंग मैनेजर को Public relations के ऊपर बहुत खास तौर पे ध्यान देना चाहिए। मार्केटिंग मैनेजर को Public relations के ऊपर बहुत खास तौर पे ध्यान देना चाहिए, क्योंकि आजकल Public relation मार्केटिंग का एक बहुत जबरदस्त फंक्शन बनकर सामने आ रहा है। मार्केटिंग में ठीक है, हमको एडवर्टाइजमेंट करनी है, Publicity करनी है, सेल्स प्रमोशन करना है, पर्सनल सेलिंग करनी है, पर ये काम तब पॉसिबल हो पाएगा, सक्सेस हो पाएगा जब हमारे लोगों के साथ Public relation अच्छे हैं। तो इसलिए मैं कह रहा हूं कि एक मार्केटिंग मैनेजर को Public relations के टॉपिक पे बहुत खास तौर पर ध्यान देना चाहिए कि इन सभी लोगों के साथ हमारा रिलेशन बना रहे और हमारा business चलता रहे। अब हम बात करते हैं कि Public relations की क्या खास बात है, फीचर्स, कैरेक्टरिस्टिक्स। पहली जो बात है Public relation की वो है सिक्योरिंग कोऑपरेशन ऑफ पब्लिक। हमें क्या करना होता है, सभी को साथ में लेके चलना होता है, हर एक एंगल को, हर एक पर्सन को हमें साथ लेके चलना है, क्योंकि अगर ये पर्सन हमारे फेवर में रहेंगे, अगर हमें इनका सपोर्ट रहता है तो अल्टीमेटली हमने इन्हीं को ही प्रोडक्ट सेल करना होता है। तो इन सब का सपोर्ट हमको लेके चलना है, इन सब का सिक्योर सपोर्ट हमें रहेगा तो डेफिनेटली हमारा Public relation बहुत सिक्योर रहेगा, हम लंबे समय तक काम कर सकते हैं, प्रोडक्ट हमारा सेल हो सकता है। दूसरी बात, सक्सेसफुल रिलेशन विद पब्लिक। हमको क्या करना है, पब्लिक के साथ सक्सेसफुल रिलेशन बना के रखना है। कभी-कभी ऐसा होता है कि लोगों का कंपनी के प्रति या कंपनी के प्रोडक्ट के लिए एक नेगेटिव एटीट्यूड बन जाता है। हमको क्या करना है, Public relation एस्टेब्लिश करके उनका एटीट्यूड चेंज करना है, क्योंकि उनका अगर एटीट्यूड अगर पॉजिटिव हो गया तो डेफिनेटली हम उन लोगों को भी प्रोडक्ट सेल कर पाएंगे जिनका एटीट्यूड अब तक हमारे लिए नेगेटिव था। तो हमें क्या करना है, पॉइंट नंबर टू के अकॉर्डिंग जिन लोगों का एटीट्यूड नेगेटिव है उनको चेंज करना है। कैसे? Public relations बनाकर। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है सेटिस्फाइंग डिफरेंट ग्रुप्स। ये बात हमने पहले भी आ गई कि customer, suppliers, middleman, employee, share holder, इन सबको सेटिस्फाई करके चलना है, क्योंकि अल्टीमेटली हमने इन लोगों से ही काम लेना है, इनके ही रिसोर्सेज हम यूज करते हैं, इन्हीं को ही प्रोडक्ट सेल करते हैं, ये हमारे फेवर में होने बहुत जरूरी हैं। तो इनको सेटिस्फाई करना सबसे पहला काम है हमारा, सेटिस्फाई होने चाहिए ये लोग। चौथी बात एफर्ट। Public relation एक ऐसा एफर्ट है जो आपको बार-बार करना होता है। लोगों का एटीट्यूड बार-बार नेगेटिव होता है, हमें अपनी गुडविल बार-बार सुधारनी होगी, रेपुटेशन को सुधारना होगा, इंप्लॉइज के साथ बार-बार मीटिंग करनी होगी, क्योंकि इंप्लॉइज के मन में भी कभी-कभी हमारी कंपनी के लिए डाउट आता है, हम क्यों काम करें, हमें बोनस नहीं मिलता, हमें प्रॉफिट नहीं मिलता। अगर आप चाहते हो इंप्लॉइज के साथ आपके रिलेशन अच्छे रहें तो आपको इंप्लॉइज के साथ भी बार-बार मीटिंग हफ्ते में, पंद्रह दिन में एक बार कर लेनी चाहिए। क्योंकि मैं टॉपिक आपको क्यों बता रहा हूं, क्योंकि Public relation एक ऐसा एफर्ट है जो आपको बार-बार रिपीट करना पड़ता है। ये एक ऐसा एफर्ट है जो आपको कस्टमर्स के साथ हो सकता है बार-बार रिपीट करना पड़े, एम्प्लॉइज के साथ, शेयर होल्डर्स के साथ, क्योंकि अगर ये एफर्ट आप बार-बार रिपीट करते हो तब ही आप अपनी क्लैरिटी दे पाओगे, तब ही आप अपनी बात उन्हें समझा पाओगे कि ये काम आप क्यों कर रहे हो, तभी आप उन लोगों को अपने फेवर में ले सकते हो। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है स्पेशलाइज्ड एक्टिविटी। Public relation एक स्पेशल एक्टिविटी है। जैसे एक कंपनी में, एक मैन्युफैक्चरर कंपनी में अलग-अलग डिपार्टमेंट होते हैं, प्रोडक्शन करने का अलग डिपार्टमेंट, परचेज करने का, सेल करने का डिपार्टमेंट, फाइनेंस का डिपार्टमेंट, मार्केटिंग का डिपार्टमेंट। वैसे ही आजकल Public Relations का भी अलग से एक डिपार्टमेंट बनने लगा है। Public relation एक स्पेशल अलग से एक एक्टिविटी है जिसमें हम ये फिक्स करते हैं कि हमारा लोगों के साथ रिलेशन अच्छा रहे, चाहे वो कस्टमर्स है, चाहे सप्लायर है, चाहे वो government है, चाहे वो मीडिया है। तो हमारा ये काम करने के लिए हमको एक स्पेशल एक्टिविटी को अंजाम देना ही होता है। वो स्पेशल एक्टिविटी कौन सी है? Public relation. ये अलग से एक डिपार्टमेंट आजकल कंपनीज में बनने लगा है जिसका काम ही यही है, Public Relations पर ध्यान देना। नेक्स्ट टॉपिक है हमारा गुड रेपुटेशन और गुडविल बाय Public relation. अगर आप चाहते हो कि आपकी रेपुटेशन बनी रहे, गुडविल बनी रहे, ये केवल तभी पॉसिबल हो पाएगा जब हमारा Public relation इन सब लोगों के साथ अच्छा है, क्योंकि इनमें से कोई एक भी बिगड़ गया तो हमारी गुडविल खत्म हो सकती है, रेपुटेशन खत्म हो सकती है। तो ये था हमारा सिंपल सा टॉपिक जिसमें हमने स्टडी किया Public relation का मीनिंग और फीचर्स क्या हैं। मैं आपको फिर से बोल रहा हूं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक्स भी दिए हुए हैं, आप वो भी अच्छे से देखिए। नेक्स्ट वीडियो में Public relation का नेक्स्ट टॉपिक हम कवर करेंगे। तो मिलते हैं अब हम नेक्स्ट वीडियो में। यहां तक का वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।